हाई गाईज फिस्टी स्वागता आपका dnv व्लॉग में मैं हूँ यहाँ पर स्स ब्रदर की स्टॉल पर और इन से जानेंगे यह है जैपूर से बेसिकली और यह लोग डील करते हैं रत्नों में और स्टोन्स में इनके पास बहुत सारी हुज वराइटी है आईए चलते हैं बात करते हैं SS ब्रदर से यह लोग है जैपूर से और यह लोग जो है डील करते हैं बेसिकली सारे स्टोन्स में एटू जो है न स्टोन की विराइटी अगर आप ज्वैलरी में डील कर रहे हो और अगर आपको कोई भी ऐसा स्टोन हो जो चाहिए हो तो SS ब्रदर से आप बात कर सकते हो हर एक विराइटी हर एक स्कों आपको जो हैं यहाँ पर मिल जाएगा चाही वह चोता सोन हो चाही वह बड़ा सोन की बात करें चाहीए आपका जो है नेकलेस बनवाना हो अंगुठी बनवानी हो यह पिर कुछ भी तो आप इनसे कनेक्ट कर सकते हो मेरे साथ है यहां यह है SS brother दोनों जो है SS brother के यह ओनर है जो यह company है और बहुत ही अच्छी बात है सर मिल जुल के काम हो रहा है और कहां से हैं basically sir? हम लोग जैपूर से हैं और यह हमारा family business है और चुके यह चीज हमने ही start कि थी तो आपकी दुआ से जो भी तरक्की है वो सब महनत है हमारे बड़े भाई साब की जी जी कि यह बहुत महनत की starting से 30 साल से इस काम में है और SS brothers एक समझ लिजे के starting जो है those stones की starting से लेकर के और end love show में आकर के माल बेजने तक का पूरा काम करते हैं हमारा में होलसेल का काम है जैपुर में और जितनी भी बड़े एक्सपोर्टर्स बाटनी है उनको स्टोन सप्लाई का काम हम करते हैं तो everything sir एक कोई भी स्टोन की बात करें सारे स्टोन से अवैलेबल हो जाते हैं आपके पस या उसके बीट्स या कट स्टोन या कैपुशन जो कुछ भी उसमें बनता है उस सब हम बनाते हैं ओल्कीज और ओल्की के पेर्ट और शेप वाले पेर्ट यह हमारी स्पेचिलिटी है और कार्विंग सब हमने नए दोर पर शुरू की है मैलन्स कारविं टोरते हैं और हम उती है व समग्का टेती हैं हो समस्लिट नहींटी जोल्कीज उसम हों कोंग में दुबई में पहरीं में और यॉर्प में तेज जगह पर हमारा एक्सपोर्ट रहता है और बेसी काम होता है बागी सर यह सारेज क्यों इंडियान है? नहीं से स्टोंस तो हम परचेज करते हैं अफरीका से अमरीका से अच्छा इंडियान है नहीं से स्टोंस पी है लेकिन मैनिफेक्चरिंग अपनी सारी जैपूर में होती है चीक है और जो स्किल इंडिया के पास मुझूद है वह कहीं भी दुनिया में वहाइगा दून के माल रेकर आए तरविन का जो स्टेंडर अपना है वो स्टेंडर कहीं भी नहीं जी तो इंडिया इस बेस इंडिया इस ऑलवेस बैस राइट थैंक्यू सो मसर आपने इतना टाइम दिया इतने बीजिन सर्डूल में आपने रेली अमेजिंग कि बहुत सारे आपे जो स्टोंस हैं मैं देख पा रही हूँ हर एक विराइटी कि एवन हर एक चीज आपके पास अवैलबल है कोई ऐसा स्टों नहीं होगा इनकी जो स्टॉल है वहाँ पर जो ना हो तो यह इनका सब स्टाफ है यह लोग सच में बहुत ही कार्ड की तो इनका जो कॉंटेक नंबर है वो यहाँ पर मैंचन किया गया है आप भी इनसे कनेक करिएगा किसी भी चीज के रिकार्डिंग आपको कुछ ब्रॉड़क अगर अच्छे लग रहे हैं तो आप इनसे कनेक कर लीजेगा ऐसेस ब्रदर